Good morning friends, आज मैं आपको दूद की दो केटेक्डिस के बारे में बताने जा रहा हूँ, A1 और A2 मिल्क दूद एक संपुन पॉफ्टी का हार है, जिसका सेवन हम लोग है रोज करते हैं आप दूद से चाय बनाते हो, दूद से काफी बनाते हो, दूद से खीर बनता है, दूद से और भी बहुत सारी चीजाया बनाते हो दोस्तो बात आपकी सेहत की है, इसलिए इस बात पे चर्चा होना बेहत जरूरी है कि आप किस दूद का सेवन कर रहे हो आज हम आपको A1 और A2 मिल्क के डिफरेंस बताने जा रहा है A1 मिल्क में A1 बीटा प्रोटीन पाया जाता है A2 मिल्क में A2 बीटा प्रोटीन पाया जाता है A1 बीटा प्रोटीन जो होता है यह हमारे सहत के लिए अच्छा नहीं होता वहीं आप दूसरी तरफ अगर आप A1 मिल्क का सेवन करते हो तो आपको हार्ट से रिलेटेड प्रोटीन कार्डियो वास्कुलर में और भी डिजिसेस होती है जिसका प्रोटीन आपको फेस करनी पड़ सकती है अगर आपको हार्ट से रिलेटेड प्रोटीन नहीं होगी आपकी आइसाइट इंप्रूव होगी आपका मतलब वेट अगर आप वेट लूज करना चाहते हो अगर आप जिम एंथूसियाफ्ट हो जिम जा रहे हो तो भी आपको जिम वाले जो ट्रेनर्स होते हैं वो आपको सेज़ेट करेंगे कि आप A2 मिल का से बन करिये चौती चीज अगर आपने न्यूबाउन बेबी को आपके घर में कोई न्यूबाउन बेबी है अगर आप उसे एटू मिलक देते हो तो उससे उनका मेंटल और फिजिकल ग्रोथ जो होगा दोनों होगा दोस्तो यह हमारा स्वजेसी व्यापी का A2 गिरकाव मिलक है दूद दे रहे हैं और काफी बहतरीन आप लोग प्रोइड करो अच्छी अच्छी कॉलिटी का दूद दे रहे हो दोस्तो गिरकाव बहुत ही लिमिटेड मात्रा में है अपने रखी हुई है और काफी अच्छे तरीकी से उसका देखभाल कर रहे है उनको अच्छा फॉडर देते हैं उनको अच्छी रहने की सुविधा देते हैं जिससे वो अच्छा दूद देते हैं दोस्तो अगर आप हमारा गिरकाव और करना चाहते हो या हमारा या ओक्वा कोई भी नर में दमा चाहते हो तो आप उमसरी वेबसाइट पका से यह हमें काउल कर सकते हो अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवादू